जय माता दी मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं माता कुष्मांडा देवी की व्रत कथा और पूजा विधि। तो नवरात्र के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा आराधना की जाती है। तो इस दिन इनकी व्रत कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनने से आदि व्याधियों से मुक्ति मिलती है और मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। तो मित्रों, पूरे वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखें। तो 28 मार्च 2020 को है चतुर्थी तिथि रहेगी। तो इस दिन माँ कुष्मांडा की आपको श्रद्धापूर्वक पूजा अर्चना करना चाहिए और श्रद्धापूर्वक इस व्रत कथा को सुनना चाहिए। तो नवरात्रि में चौथे दिन देवी कुष्मांडा के रूप में इनको पूजा जाता है। अपनी मंद हल्की मुस्कान के द्वारा अंड यानी ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इस देवी को कुष्मांडा के नाम से जाना जाता है। जब सृष्टि नहीं थी, चारों तरफ अंधकार ही अंधकार था, तब इसी देवी ने अपने हाथ से ब्रह्मांड की रचना की थी, इसलिए इसे सृष्टि की आदि स्वरूपा या आदि शक्ति भी कहा गया है। इस देवी की आठ भुजाएं हैं, इसलिए अष्टभुजा कहलाई है। इनके सात हाथों में क्रम के अनुसार कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृत का कलश, चक्र, गदा, पद्म आदि है। आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जप की माला है। इस देवी का वाहन सिंह में और इन्हें कुमड़े की बलि बहुत प्रिय होती है। संस्कृत में कुमड़े को कुष्मांड कहते हैं, इसलिए इस देवी को कुष्मांडा कहा गया है। तो इस देवी का वास सूर्य मंडल के भीतर के लोक में होता है। सूर्यलोक में रहने की शक्ति क्षमता केवल इन्हीं देवी के अंदर होती है, इसलिए इनके शरीर की कांति और प्रभाव सूर्य के समान ही चमकती है। इनके ही तेज से दसों दिशाएं आलोकित होती है। ब्रह्मांड की सभी वस्तुओं और प्राणियों में इन्हीं का तेज व्याप्त होता है। अचल पवित्र मन से नवरात्रि के चौथे दिन इस देवी की पूजा आराधना करना चाहिए। इससे भक्तों के रोगों और शोकों का नाश होता है तथा उसे आयु, यश, बल और आरोग्य की प्राप्ति होती है। यह देवी अत्यल्प यानी छोटी सी सेवा से भक्ति भाव से प्रसन्न होकर के आशीर्वाद प्रदान कर देती है। सच्चे मन से पूजा करने वाले को सुगमता से परम पद की प्राप्ति होती है। तो कुष्मांड का अर्थ होता है कुमड़ा। माँ दुर्गा असुरों के अत्याचार से संसार को मुक्त करने के लिए कुष्मांडा अवतार में प्रकट हुई थी। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इन्हीं ने पूरे ब्रह्मांड की रचना की है। तो ऐसी मान्यता है कि पूजा के दौरान इन्हें कुमड़े की बलि दी जाए तो वे प्रसन्न होती है। ब्रह्मांड और कुमड़े से इनका जुड़ाव होने के कारण कुष्मांडा नाम से यह जगत में विख्यात है।
इनके चेहरे पर हल्की मुस्कान लिए माँ कुष्मांडा की आठ भुजाएं होती है। इनके सात हाथों में क्रम के अनुसार कमंडल, धनुष, बाण, कमल का फूल, कलश, चक्र और गदा है। आठवें हाथ में सभी सिद्धि और निधि को देने वाली जप की माला होती है। देवी के हाथ में अमृत का कलश होता है, उससे वह अपने भक्तों को दीर्घ आयु, उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करती है। माँ कुष्मांडा सिंह की सवारी करती है, जो धर्म का प्रतीक होता है। माता कुष्मांडा का मंत्र इस प्रकार से है: या देवी सर्वभूतेषु माँ कुष्मांडा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो इस दिन पूजा की विधि इनकी इस प्रकार से रहती है। नवरात्र के चौथे दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठकर के स्नान करें, हरे रंग के वस्त्र पहने, माँ की मूर्ति के सामने शुद्ध घी का दीपक जलावें। अब देवी को हरी इलायची, सौंफ और कुमड़े का भोग लगावें और ओम कुष्मांडा देवी नमः इस मंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। कर्पूर से आरती उतारें और किसी भी ब्राह्मण को श्रद्धा पूर्वक भोजन या फलाहार करावें। इसके बाद द्रव्य, दक्षिणा, वस्त्र आदि देकर के संतुष्ट करें और प्रसाद माता को अर्पण करके सभी को प्रसाद वितरण करें। तो इससे माँ की विशेष कृपा मिलती है। तो माँ कुष्मांडा देवी की कुछ महिमा इस प्रकार से है। देवी भागवत पुराण के अनुसार नवरात्रि के चौथे दिन देवी के चौथे स्वरूप माता कुष्मांडा की पूजा अर्चना श्रद्धा पूर्वक हमको करना चाहिए। माता का यह स्वरूप देवी पार्वती के विवाह के बाद से लेकर के संतान कुमार कार्तिकेय की प्राप्ति का बीच का समय होता है। इस रूप में देवी संपूर्ण सृष्टि को धारण करने वाली, उनका पालन पोषण करने वाली है। तो संतान की इच्छा रखने वाले लोगों को देवी के इस रूप की पूजा अर्चना अवश्य करना चाहिए। देवी कुष्मांडा की कृपा और आशीर्वाद पाने के लिए इस मंत्र का जाप करते रहना चाहिए। या देवी सर्वभूतेषु कुष्मांडा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस श्लोक का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। इससे माँ कुष्मांडा प्रसन्न होती है और भक्त को सुख, समृद्धि और आरोग्यता का वर प्रदान करती है। कुष्मांडा इनका प्रिय भोग होता है। संस्कृत में कुष्मांड कद्दू कुमड़े को कहा गया है, जिससे कि पेठा तैयार किया जाता है। देवी ब्रह्मांड के बीच में निवास करती है, सभी जीवों का संरक्षण करती है। इनको कुमड़े की बलि सबसे प्रिय मानी गई है। कुमड़े से बना हुआ पेठा देवी का पसंदीदा भोजन होता है। इन्हें प्रसाद के रूप में पेठे का भोग अर्पण करना चाहिए। देवी कुष्मांडा की आराधना करने से आराधकों के सभी रोग शोकों का नाश होता है। इसके अलावा माता की कृपा से आयु मिलती है, यश मिलता है, बल मिलता है, स्वास्थ्य समृद्धि आती है। जो लोग अक्सर बीमार आदि रहते हैं तो उन्हें कुष्मांडा देवी की पूजा श्रद्धा भाव से करना चाहिए, जिससे आरोग्य की प्राप्ति हो।
नवरात्रि में नित्य की भांति सबसे पहले कलश की पूजा करके कुष्मांडा को नमन करना चाहिए। हो सके तो कुष्मांडा देवी की पूजा में बैठने के लिए हरे या संतरी रंग के कपड़े का प्रयोग करना चाहिए। माँ कुष्मांडा को जल पुष्प अर्पण करना चाहिए, उनसे कामना करना चाहिए। उनके आशीर्वाद से आपका और आपके स्वजनों का स्वास्थ्य अच्छा रहे। देवी को पूरे मन से फूल, धूप और गंध का भोग अर्पण करना चाहिए। इनके भोग में हलवा सबसे शुभ होता है। इस देवी को लाल वस्त्र, लाल पुष्प, लाल चूड़ी, श्रृंगार की सामग्री अर्पण करना चाहिए। माता का स्वरूप कुछ ऐसा है। नवरात्रि पर माँ दुर्गा के चौथे स्वरूप कुष्मांडा देवी की आठ भुजाएं होती है। इनके हाथ में कमंडल, धनुष, बाण, कमल का फूल, शंख, चक्र, गदा और सभी सिद्धियों को देने वाली जप की एक माला होती है। माँ हाथ में कलश भी धारण करती है जो सुरा और रक्त से भरा हुआ होता है। तो पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माँ के इस स्वरूप की पूजा करने से भय से मुक्ति मिलती है और आरोग्य की प्राप्ति होती है और भक्त की जो मनोकामना होती है माँ कुष्मांडा देवी की कृपा से वह पूर्ण हो जाती है। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय माता दी मित्रों, फिर मिलेंगे।